Hello everyone, welcome back to this channel Padhaku Log. So आज की इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे हमारा ugcnet law domain का सिलेबस। प्रीवियस वीडियो में हमने पढ़ा था कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है एंड प्रियम्बल किसे बोलते हैं। सो, आज की वीडियो में प्रियम्बल में मेंशन अलग-अलग वर्ड्स के बारे में हम जानेंगे बहुत ही डिटेल में एग्जाम्पल के साथ। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। ऐसे मानिए इंडिया में चाउमीन कहाँ से आई थी? चाइनीज़ लोगों से आई थी। हमने सुना था चाइना में ये चीज़ मिलती है तो हमने इंडिया में भी इस चीज़ को ला दिया। बट क्या हम इंडिया में उसे एज it is तरीके से बनाते हैं जैसे चाइना में बनती है? बिल्कुल सेम तरीके से, और बिल्कुल उसका टेस्ट भी वैसे होता है? The answer is no. हम इंडियंस हर चीज़ में मसाला ऐड करते हैं, हमें ना चीज़ें तड़का मार के ही पसंद आती है, राइट? सो हमने सिंपल बोरिंग चाउमीन को बना दिया तड़केदार चाउमीन, राइट? और हम हर एक चीज़ के साथ ऐसे ही करते हैं, चाहे मोमोज की बात हो, डम्पलिंग्स की बात हो, किसी भी चीज़ की बात हो, हम बाहर से वो डिश ज़रूर लाते हैं लेकिन उसका एक इंडियन वर्जन ज़रूर तैयार कर देते हैं। तो अब यहाँ पे ये खाने की आइटम का प्रियम्बल से क्या लेना देना है वो समझते हैं। देखिए, प्रियम्बल में जो वर्ड्स इस्तेमाल हुए हैं जिनके बारे में मैंने अभी आपको बताया, like socialist, secular, democratic republic, इनका नॉर्मली अलग मतलब होता है। लेकिन जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये ऐड हुए तो हमने इनके मतलब ही बदल दिए, अपना इंडियन वर्जन निकाल दिया हर वर्ड का। ऐसा मैं क्यों बोल रही हूँ अभी आपको पता चल जाएगा। चलिए पढ़ते हैं पहले Sovereign के बारे में। अब देखिए, 1947 से पहले तो ब्रिटिशर्स हमें चलाते थे, हमारा रिमोट कंट्रोल उनके हाथ में रहता था। वो बोलते थे इंडियंस यहाँ मत आओ तो इंडियंस वहाँ नहीं जा सकते थे, इंडियंस ऐसा करो तो इंडियंस को वैसा करना पड़ता था, और जो इंसान उनकी बात नहीं मानता था ऑब्वियसली उसको पनिशमेंट मिलती थी। बट 1947 के बाद स्पेशली जब कॉन्स्टिट्यूशन एग्जिस्टेंस में आया तो हमने बोला अब हम किसी के अधीन नहीं हैं, अब इंडिया एक इंडिपेंडेंट नेशन है, हम पे किसी का भी राज नहीं होगा, हमारा रिमोट कंट्रोल सिर्फ और सिर्फ हमारे हाथ में होगा, कोई और हमें नहीं चला सकता अपनी शर्तों पे। So sovereign means India is not dependent on और any dominion of any country. It has a free government which is directly elected by the people and make laws that govern the people. So अब हमने अपना रिमोट कंट्रोल किसके हाथ में दिया है? हमारी गवर्नमेंट के हाथ में दिया है, और ये गवर्नमेंट भी चुनी जाती है हम लोगों द्वारा। सो, हम लोग हमारी गवर्नमेंट चुनते हैं जिनके हाथ में हम रिमोट कंट्रोल देते हैं।
जो हमारे लिए फिर लॉज बनाते हैं। और ये जो वर्ड है Sovereign, ये बेसिक स्ट्रक्चर का भी हिस्सा है। Now what is this basic structure? ये एक बहुत बड़ी कॉन्सेप्ट है जो आपको पता होनी चाहिए। अभी मैं बिल्कुल ब्रीफ में बता रही हूँ, बट इस पे मैं अलग से एक वीडियो बनाने वाली हूँ। बेसिक स्ट्रक्चर का मतलब होता है कॉन्स्टिट्यूशन का वो हिस्सा जिसे बदला नहीं जा सकता है, जिसे ऑल्टर नहीं किया जा सकता है। ठीक है, अभी के लिए इतना समझ लीजिए। वैसे वो बहुत बड़ी कॉन्सेप्ट है जिसको हम अलग से कवर करेंगे केस स्टडीज के साथ। चलिए, सेकंड हमारा वर्ड है Socialist. इसमें ये बोलते हैं कि हमारे महात्मा गांधी जी ने और जवाहरलाल नेहरू जी ने अपना एक नया ही वर्जन बना दिया था Socialist का। उन्होंने बोला कि जितने भी पुअर लोग हैं जो पावर्टी से जूझ रहे हैं, उनका वेलफेयर करने का जिम्मा उठाएगी गवर्नमेंट। मतलब रिसोर्सेज गवर्नमेंट अपने पास होल्ड करेगी और उन्हें इवनली डिस्ट्रीब्यूट कर देगी लोगों के बीच में। So that was the philosophy जो लाई थी महात्मा गांधी जी ने और जवाहरलाल नेहरू जी ने। इस वर्ड को ऐड किया गया था forty second amendment act of 1976 से, जिसमें बोलते हैं कि socialism means ownership of productive forces by the government. जितनी भी प्रोडक्टिव फोर्सेस होंगी उस पर ऑनरशिप किसकी होगी? गवर्नमेंट की होगी। ठीक है, चलिए अब आता है हमारा तीसरा शब्द जो कि है Secular. अब देखिए, Secular वर्ड का जो एक्चुअल मीनिंग होता है वो थोड़ा नेगेटिव होता है, बट क्योंकि हमने इसका इंडियन वर्जन निकाला है तो हमारे वाला जो मीनिंग है वो क्या है? पॉजिटिव है। बट बिफोर दैट मैं आपको एक्सप्लेन तो कर दूं कि सेकुलरिज्म होता क्या है। देखिए, जो एक्चुअल मीनिंग होता है ना सेकुलरिज्म का, वो चलता है फ्रांस जैसे नेशंस में, जहां पे कोई भी इंसान पब्लिक प्लेस पे साइन ऑफ रिलीजन नहीं दिखा सकता है। मतलब अगर कोई सरदार किरपान लेके फ्रांस की सड़कों पे घूमने लग जाता है तो फ्रांस गवर्नमेंट उसे मना करेगी ऐसा करने के लिए। अगर कोई हिंदू बड़ा सा तिलक लगा के फ्रांस में घूमने लग जाता है तो अगेन उसको मना कर दिया जाएगा। कोई मुस्लिम औरत अगर बुर्का पहन के फ्रांस में निकलती है तो उसे भी वो करने से मना कर दिया जाएगा। ऐसा क्यों? फ्रांस का कहना है कि हमारा नेशन का कोई भी रिलीजन नहीं है। दैट मीन्स यहाँ के लोग पब्लिकली कभी भी किसी भी रिलीजन को डिस्प्ले नहीं करेंगे। ये होता है एक्चुअल मीनिंग सेकुलरिज्म का। बट भैया इंडिया में तो इतनी वैरायटी है रिलीजन्स में कि हम मना ही नहीं कर सकते किसी को, राइट? तो इंडियंस ने सोचा क्यों ना इसका भी हम इंडियन वर्जन निकाल दें।
तो हमने क्या वर्जन निकाला? हमने बोला कि अनलाइक पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान, हमारे नेशन का कोई भी रिलीजन नहीं होगा। कहने का मतलब क्या है कि पाकिस्तान अपने आप को क्लेम करता है ना कि मैं इस्लामिक नेशन हूँ, अफगानिस्तान अगेन क्लेम करता है मैं इस्लामिक नेशन हूँ। वैसा इंडिया नहीं करता। इंडिया कभी नहीं बोलता कि हमारे स्टेट का कोई भी रिलीजन है। इंडिया बोलता है भैया हमारे यहाँ पे इंडिविजुअल्स का रिलीजन हो सकता है, लेकिन स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होगा। कहने का मतलब ये है कि पब्लिकली आपको अपना रिलीजन शो करना है, बिल्कुल करिए, लेकिन इंडिया के साथ कोई भी रिलीजन का नाम एसोसिएट नहीं होगा। इसलिए कभी आपने नहीं देखा होगा ऐसा किसी को बोलते हुए कि हिंदू नेशन इंडिया या मुस्लिम नेशन इंडिया या क्रिश्चियन नेशन इंडिया। ऑब्वियसली नहीं बोला जाता, क्योंकि इंडिया एक न्यूट्रल नेशन है जो सेकुलरिज्म के फॉर्मेट को मानता है और बोलता है कि हमारे स्टेट का कोई भी रिलीजन नहीं है। सो आई होप आप अब समझ गए हैं कि कैसे हमने हर वर्ड का इंडियन वर्जन निकाला है, क्योंकि नॉर्मल सेकुलरिज्म वो होता है जो फ्रांस में चलता है, लेकिन इंडिया में अलग वैरायटी का सेकुलरिज्म चलता है। It says कि ये वाला वर्ड भी ऐड किया गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से, और इसका कहना ये है कि state itself has no religion but respect all the religions in equal sense. India का खुद का कोई रिलीजन नहीं है, लेकिन ये सारे रिलीजन्स की रिस्पेक्ट करता है इक्वली। इसके लिए सब इक्वल होंगे, चाहे तो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये सबका इक्वल सेंस में रिस्पेक्ट करेगा। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पे, दैट इज Democratic. देखिए डेमोक्रेसी का मतलब होता है government by the people, for the people, to the people. अब इसके भी टाइप्स होते हैं। दो तरह की डेमोक्रेसी होती है, एक होती है इनडायरेक्ट और एक होती है डायरेक्ट। क्या डिफरेंस है दोनों में, एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। ऐसे मानिए डायरेक्ट डेमोक्रेसी के बारे में बात कर रहे हैं पहले हम, कि इंडिया को चाइना के साथ एक डील करनी है, ठीक है, इंडिया को एक डील करनी है किसके साथ, चाइना के साथ। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी में ऐसा होता कि इंडिया को हर एक इंडियन के पास जाके पूछना होता कि इंडियन भाई साहब देखिए क्या हम चाइना के साथ ये डील कर लें, और जब मेजॉरिटी इंडियंस डिसाइड करते कि हाँ ये डील कर लेनी चाहिए तो ही हम वो डील करते। ये होती है डायरेक्ट डेमोक्रेसी। बट इंडिया में डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं फॉलो होती, वी फॉलो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। अपने खुद के हमारे कुछ रीजंस हैं, but before that let's understand what is indirect democracy.
इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में क्या होता है कि हम इंडियंस ने बोला कि देखो भैया हमारे पास इतना टाइम तो है नहीं कि हम हमेशा ये डिसाइड करते रहे इंडिया को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो एक काम करो, हम ना कुछ लोगों को क्या करते हैं, चुन लेते हैं अपने बीच में से ही। अब ये लोग क्या करेंगे, गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे और गवर्नमेंट फॉर्म करके ये हमारे बिहाफ पे ये सारे काम करेंगे। कहने का मतलब क्या हुआ, डायरेक्ट में हर एक चीज डायरेक्टली इंडियन से पूछी जाती थी, जैसे कि प्लेबिसाइट, रेफरेंडम जैसी चीज़ों में होता है। अभी क्या वर्ड्स हैं अगर आपको मतलब नहीं पता है तो इसकी अलग से वीडियो बनी हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है, देख लीजिएगा। बट इनडायरेक्ट में क्या होता है कि इंडियंस डायरेक्टली हर एक चीज़ का फैसला नहीं लेते, वो अपने बिहाफ पे कुछ लोगों को अपने में से चुनते हैं, उन्हें गवर्नमेंट फॉर्म करने के लिए बोलते हैं और फिर यही गवर्नमेंट हमारे बिहाफ पे काम करती है। ये चुने कैसे जाते हैं? हर इंडियन जो कि 18 साल की उम्र का हो जाता है, जो कि माना जाता है कि मैच्योर हो गया है, उसे मौका दिया जाता है वोट डालने का। वो वोट डाल के अपना जो कैंडिडेट होता है उसे चुनता है। वो कैंडिडेट्स मिलके पार्लियामेंट फॉर्म करते हैं या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली फॉर्म करते हैं और उसके बाद हमारे लिए निर्णय लेते हैं अलग-अलग किस्म के। So India follows what? Indirect democracy. अब आपको साथ ही साथ रीज़न भी बता दूं हम इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी क्यों फॉलो करते हैं, क्योंकि भैया तुम्हें पता ही है कि इंडिया में जनता कितनी है, पॉपुलेशन कितनी है। हम वर्ल्ड में सेकंड नंबर पे आते हैं और बहुत ही जल्दी पहले नंबर पे भी आने वाले हैं पॉपुलेशन के केस में। अब इतनी बड़ी जनता से अगर तुम हर एक चीज़ पूछने चले जाओगे, एक चीज़ उनके ऊपर छोड़ दोगे तो तो चल गया इंडिया। इसलिए इतने बड़े पॉपुलस नेशन के लिए इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी परफेक्ट थी। और लोग कैसे चुने जाते हैं? People above the age of 18 years are entitled to vote and can choose their government. 18 साल से उम्र के बड़े जितने भी लोग होते हैं वो एंटाइटल्ड होते हैं कि वो वोट दें और अपने गवर्नमेंट को चुन लें। इसी बात पे चलते हैं हम हमारे नेक्स्ट वर्ड पे जो कि है Republic. Republic को समझने से पहले मैं आपको यहाँ पे दो चीज़ें बताती हूँ कि इंडिया में दो चीज़ें होती हैं। एक होता है हेड ऑफ स्टेट और दूसरा होता है हेड ऑफ गवर्नमेंट। ठीक है, ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, ध्यान दीजिएगा, इनसे एमसीक्यू पूछा जा सकता है। हेड ऑफ स्टेट का मतलब होता है प्रेसिडेंट और हेड ऑफ गवर्नमेंट का मतलब होता है प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, तो ये दोनों अलग चीज़ें हैं, इनमें कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। वापस आते हैं Republic पे। आप मुझे ये बताइए कि हमारे यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर है या फॉर that matter president है, क्या ये किसी रॉयल फैमिली का हिस्सा है? मतलब पटौदी वटौदी हैं क्या भैया, इनमें से ही चुनेंगे हम हमारा नेता? नहीं ना, ये आम जनता है जो कहीं ना कहीं से इलेक्ट होके उस लेवल तक पहुँची है। तो Republic का मतलब होता है हमारे यहाँ पे जो अथॉरिटीज रहेंगी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली लोगों द्वारा ही चुनी जाएँगी, कोई हेरिडिटरी रूलर नहीं होगा जैसे इंग्लैंड में होता है, बट इंडिया में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारे यहाँ पे राजा महाराजाओं को बहुत पहले विश्राम दे दिया गया था, तो यहाँ पे लोग चुनते हैं कि हमारे ऊपर राज कौन करेगा और लोगों द्वारा चुना हुआ इंसान ही प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर बनता है। अगेन डायरेक्टली चुने या इनडायरेक्टली चुने, क्योंकि प्रेसिडेंट सर के तो इलेक्शन इनडायरेक्टली होते हैं, राइट, बट स्टिल दोनों ही वे में हमारा लोगों का ही मेजर रोल रहेगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा वर्ड Justice. अब ये क्या बोलता है? ये बोलता है कि प्रियम्बल इंश्योर करना चाहता है, उसका ऑब्जेक्टिव है कि इंडिया में हर किसी को न्याय मिले, चाहे वो किसी भी नेचर का न्याय हो, पॉलिटिकल, सोशल या इकोनॉमिक। कहने का मतलब क्या है? पॉलिटिकल न्याय का मतलब है कि हर एक इंसान इक्वल माना जाएगा। हर 18 साल का उम्र का जो बच्चा होगा या इंसान होगा वो वोट दे सकता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ वो कौन सी कास्ट से बिलोंग करता है, कौन से रिलीजन से बिलोंग करता है, कौन सी रेस से, कौन से सेक्स से, कौन से प्लेस ऑफ बर्थ से, कोई मैटर नहीं करता। सोशल Justice का अगेन यही मतलब है कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा किसी भी बेसिस पे, हर एक इंसान इक्वली कंसिडर किया जाएगा। और इकोनॉमिक Justice अगेन बोलता है कि इकोनॉमिक ग्राउंड्स में भी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं माना जाएगा। मतलब हर एक इंसान लॉ की नज़र में, गवर्नमेंट की नज़र में क्या है, इक्वल है। अब चाहे वो सलमान खान हो या फिर अमित शाह, गवर्नमेंट की नज़र में और लॉ की नज़र में तो सभी इक्वल माने जाएँगे। नेक्स्ट है Liberty, मतलब बोलने का अधिकार देना। कोई भी इंसान ऐसे आके आपके मुंह पे टेप नहीं लगा सकता है। आपको फुल Liberty है, आप जहां जाना चाहें, जो करना चाहें, जो बिलीफ्स रखना चाहें, किसी भी भगवान को वर्शिप करना चाहें, जो फेथ रखना चाहें, पूरी इजाज़त है आपको ये डिसाइड करने की। सो, अपनी थॉट्स की, एक्सप्रेशन की, बिलीफ की, फेथ की, वर्शिप की Liberty हर एक इंसान को मिली हुई है। फिर है Equality. अगेन जैसे कि मैंने पहले भी मेंशन किया कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। काला है, गोरा है, आदमी है, औरत है, अमीर है, गरीब है, चाहे कोई भी है, सब इक्वली ट्रीट किए जाएंगे।
और लास्ट है हमारा Fraternity, मतलब भाईचारा। हम इंश्योर करेंगे कि यहाँ पे इंडिया में सारे सेक्शंस ऑफ द पीपल, सारे सेक्शन ऑफ द सोसाइटी आपस में भाईचारे वाली भावना रखें। And at the same time जो स्टेट्स हैं हमारे यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट, वो भी आपस में भाईचारे वाली भावना ही रखें। एक स्टेट दूसरे स्टेट से कभी भी लड़ाई झगड़ा नहीं करे। ये है हमारे प्रियम्बल की इंटेंशन। और यहाँ पे ख़त्म होता है प्रियम्बल के सारे फीचर्स। सो, इसी के साथ मैं आपको बता दूं दैट मैं ugcnet law का पूरा सिलेबस कवर करने वाली हूं इसी चैनल पे, और प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फट से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर दो सो दैट हर एक नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। प्लेलिस्ट का लिंक सेव कर लो ताकि हर वीडियो एडिशन में आप आराम से पढ़ाई कर सको। That's it. Thank you so much for watching this video.